यर क्या करूँ पढ़ने में मन नहीं लगता बार बार ध्यान मोबाईल की तरफ चला जाता है मोटिवेशनल वीडियो का सर पांच मिर्ट से जादा रहता ही नहीं आजकल दोस्त चवदा से पच्चिस साल की वो उम रहे जिसमें या तो आपकी जिंदगी बिखर सकती है चमकने के लिए सुर्ज की तरफ तपना होगा आप लोग पढ़ने का मन बनाते हैं कि कल पढ़ूँगा पर्सो पढ़ूँगा एक तारिक से पढ़ूँगा सुम्वार को पढ़ूँगा कब तक रहता हंके एक दिन वह दिन भी आया जब तुम कल पढ़ने को तक त्यार नहीं आजी सोच लो कि तुम्हें जिंदगी में क्या करना है वन्ना जिंदगी तो सोच ही रही है कि तुम्हारा क्या करना है अपने मोबाइल से वह सारी चीज़ हटा दो जिनका तुम्हारे गोल से दूर दूर तर कोई कनेक्शन नहीं है तुम पढ़ जवन्श राय बक्चन जी की कविता आज भी उतना ही मोटिवेशन देती है जितना की संदीप माईश्वरी और विवेक बिंद्रा के वीडियो देते हैं कहते हैं नन्नी चिटी जब दाना लेकर दिवार पर चड़ती है तो चड़ती दिवार पर बार बार फिसलती है चड़कर गिरना गिरकर चड़ना ना खरता है आखिर उसकी मेनत बेकार नहीं होती कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती और सफलता एक चुनोती है इसे सुईकार करो क्या कमी रह गई देखो और सुदार करो जब तक सफल ना हो, नींद चेंद को त्यागो तुम संगर्श का मेदान छोड़, मत भागो तुम कुछ किये भी ना ही चैचै कार नहीं होती कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती कोई तो इसा मोटिवेशन का सोर्स डूंडो कोई ना कोई तो सा ढूंडी लो, जितों है पढ़ने पर मजबूर कर दे अपनी उकात के लिए ही पढ़लो यार अपने दुश्मनों से बदला लेने के लिए पढ़लो अपने माबाप के लिए पढ़लो, उनकी उम्मीद हो तुम हमें अपनी जिन्दगी को जीना है, ना कि जिन्दगी को काटना है दोस्ता हर एक की जिन्दगी में एक एसा सपना जरूर होता है जिसके लिए वो जीने मरने को तयार होता है मुझे नहीं पता कि आप सपने देखते हैं या नहीं देखते हैं लेकिन मुझे इतना जरूर पता है, कि लाखो वीडियो को छोड़ कर, अगर आप मेरा वीडियो देख रहे हो, तो आप में जरूर कुछ न कुछ खास बात होगी, आपके अंदर जरूर कुछ न कुछ एक छोटा सा बीज होगा, जो आकर जाकर पेड़ बनने वाला है, जूट अगर वीडियो ने अंदर से इला दियाओ, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिजे, और फेला दीजे से वीडियो को वार्चाप और फेस्जूप पर, अगले वीडियो में फिर मिलते हैं, गुड़ बाए दोस्तों, जाई हिन, जाई बाए